गुड मॉर्निंग दोस्तों, मेरा नाम आशुतोष तिवारी है और आपका RiseUp Academy में ढेर सारा स्वागत है। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आप अब तक अजब सर की क्लासेस में ग्रामर को और ग्रामेटिकल रूल्स को समझ रहे थे। इस क्लास में हम vocabulary को समझेंगे, वर्ड पावर को समझेंगे। लेकिन इसको समझने से पहले हमें ये समझना होगा कि शब्द क्या है, वर्ड क्या है और शब्द अपने आप में कैसी दुनिया है, इसे समझना कैसे, इसे जानना कैसे, इसे तैयार कैसे करना है, इसके अंदर हमें प्रवेश कैसे करना है। तो सबसे पहले हम देखते हैं एक बार शब्द को। ये है हमारे पास वर्ड, ओके। और हम देखते हैं कि शब्द अपने आप में क्या-क्या हो सकता है। शब्द अपने आप में एक पूरी की पूरी दुनिया है। जैसे कि शब्द अपने आप में एक इमेज है। किसी भी शब्द को देखते ही कोई ना कोई इमेज बनना एक आम बात है। शब्द अपने आप में एक इमोशन है। शब्द अपने आप में एक फीलिंग है। शब्द अपने आप में एक थॉट है या विचार है। अब इसके पहले कि अगर आप इन चार चीज़ों को ठीक से समझ लेते हैं तो किसी भी शब्द को याद करना या उसे अपने मेमोरी का एक इमेमोरेबल पार्ट बनाना बहुत आसान रहेगा, ताकि वो शब्द आपको कभी भी भूले नहीं, शब्द आपके जहन में हमेशा हमेशा के लिए फिट हो जाए। तो हमें ये देखना होगा कि जब कभी भी हम किसी शब्द को बोलते हैं या याद करते हैं तो वो हमेशा एक इमेज के रूप में होता है। आपने देखा होगा बचपन से ही जब हम एप्पल बोलते हैं या ऑरेंज बोलते हैं या किसी और संज्ञा का या सर्वनाम का प्रयोग करते हैं या किसी एडजेक्टिव का प्रयोग करते हैं या किसी एडवर्ब का प्रयोग करते हैं, तो हमारे मन में या हमारे कॉन्शियस में या सबकॉन्शियस में एक पिक्चर होती है और उस पिक्चर से वो शब्द हमेशा कनेक्टेड रहता है। तो यदि आप किसी भी शब्द को याद करना चाहते हैं, उसे अपना, उस पर अपना स्वामित्व चाहते हैं, उस पर अपनी ओनरशिप चाहते हैं, तो आपको हमेशा शब्दों को कुछ खास पर्टिकुलर इमेजेस के साथ जोड़ना होगा। अगर आप इमेज जोड़ते हैं तो बहुत आसान रहेगा। सपोज आप कोई ऐसा शब्द अगर ब्यूटीफुल है, मान लीजिए मैं कहता हूं कि स्वाति बहुत खूबसूरत है। अब जब कभी भी खूबसूरत शब्द आता है तो स्वाति का चेहरा सामने आ जाता है। नहीं, ये मत समझना कि स्वाति मेरी गर्लफ्रेंड है, मैं जस्ट एक एग्जाम्पल दे रहा हूं, ठीक है। दूसरा ये कि शब्द अपने आप में एक इमोशन है। सपोज that एक वर्ड है हमारे पास इवोकेटिव, और इवोकेटिव अपने आप में एक पूरी की पूरी इमोशन है। इवोकेटिव हम कहते हैं उन चीज़ों को जो किसी चीज़ की हमें याद दिलाती हैं। आप सपोज कभी कोई कविता पढ़ रहे हो, कोई कोई शेर सुने और आपको अचानक सीने पर या पीठ पर चुभे हुए खंजर की याद आ जाए, ऐसी चीज़ों को हम इवोकेटिव कह सकते हैं। इवोकेटिव कोई इमेज हो सकती है, कोई थॉट हो सकता है, कोई पोयम हो सकती है। ठीक है, आप देख सकते हैं कि इवोकेटिव कुछ भी हो सकता है और इमेज हो सकती है, थॉट हो सकता है, व्यू हो सकता है, कोई कविता हो सकती है, और हम ऐसे एक शब्द को डिफाइन कर सकते हैं। तो इमोशन हो गया। अब आते हैं फीलिंग को लेकर के। सपोज डिप्रेशन है, कोई इंसान डिप्रेस्ड है, ये भी शब्द से ही बयां किया जाएगा। और हमारे पास थॉट, सपोज दैट मोबाइल एक वर्ड है, सबसे पहले ये एक, एक शब्द रहा होगा, देन ये एक विचार बना होगा, देन उस विचार ने एक फिजिकल रियलिटी को साथ में लिया होगा। अब हम और अगर गहराई में चलते हैं तो इस शब्द को याद करने का जो सबसे अच्छा तरीका है उसे हम लोग मेमोरी पैलेस कहते हैं। मेमोरी पैलेस। और दुनिया भर में लगभग जितने भी मनोवैज्ञानिक हुए हैं, जितने भी लोगों ने अच्छा खासा काम, अ, मेमोरी के फील्ड में किया है, उन सब ने ये बताया है कि आप जब कभी भी किसी शब्द को याद करना चाहते हैं तो उसे खास तौर पर एक प्लेस पर रखने की कोशिश करें, एक ऐसी जगह पर रखने की कोशिश करें जिसे हम मेमोरी पैलेस कहते हैं। सपोज मैं आपको एक तरीका बताता हूं जिससे आपको ये मेमोरी पैलेस की कहानी बहुत आसानी से समझ में आ जाएगी। सपोज आप एक शादी में जाते हैं, लेट्स से शादी में गए आप, आप एक शादी में जाते हैं। शादी में आपने देखा होगा हमेशा तीन तरह के लोग होते हैं। हमेशा शादी में तीन तरह के लोग होते हैं। एक वो जो नाचना चाहते हैं और वो खुल करके नाच रहे होते हैं और उन्हें दुनिया से कोई मतलब नहीं है, ना समाज से मतलब है, वो बस डीजे देखते हैं और कूद पड़ते हैं नाचने के लिए। दूसरे वो लोग जो थोड़ा सा समझाने बुझाने पर नाचते हैं, लेकिन उनका मन कर रहा होता नाचने का, वो बस एक, एक बहाना ढूंढ रहे होते हैं कि कोई आए और हमें मनाए और हम इसके बाद डांस करना शुरू करें, नाचना शुरू करें। तीसरे वो लोग जो सिर्फ डांस को एंजॉय करते हैं बट उसमें पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। अब हमारे पास ऐसे तीन लोग हैं, चौथी कैटेगरी नहीं मिलेगी आपको शादी में, खासतौर पर डांसर्स की, और भी कैटेगरीज हो सकती हैं बट अभी फिलहाल डांसर्स पर बात चल रही है। तो सपोज आप एक शादी में ऐसे तीन लोग हैं, तीन आपके पास नए शब्द हैं, आप उन्हें उन लोगों के साथ अगर ऐड कर देते हैं तो ये शब्द हमेशा हमेशा के लिए आपको याद हो जाएंगे। जैसे कि वो लोग जो नाचना ही नहीं चाहते, केवल उसे एंजॉय करना चाहते हैं, मतलब उस पार्टी पे पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते। दूसरे वो लोग जो पार्टिसिपेट करना चाहते हैं और उन्हें किसी से कोई मतलब नहीं है, और तीसरे वो लोग जो मनाने पर पार्टिसिपेट करना चाहते हैं। अब हमारे पास तीन ऐसे शब्द हैं, इंट्रोवर्ट, एक्सट्रोवर्ट और एम्बीवर्ट। अब आप, आप इन्हें याद करना चाहें तो आप देख सकते हैं कि ये वो डांसर्स हैं जो सिर्फ एंजॉय करते हैं, माने ऐसे लोग जो जल्दी घुलना मिलना पसंद नहीं करते, सिर्फ चीज़ों को देखना चाहते हैं, उन्हें दूर से ही एंजॉय करना चाहते हैं, ऐसे लोग इंट्रोवर्ट होते हैं। और एक्सट्रोवर्ट वो हैं जो ओपन हैं और साइकोलॉजिकली थोड़ा हेल्दी भी हैं। एक्सट्रोवर्ट लोग जो होते हैं वो साइकोलॉजिकली थोड़े हेल्दी होते हैं क्योंकि उनकी जो एनर्जी है वो कहीं पर भी फंसी नहीं होती है। ऐसे लोग नेगेटिविटी से कम प्रभावित होते हैं, थोड़ा पॉजिटिव होते हैं, खुलकर जीते हैं और स्वस्थ भी ज़्यादा रहते हैं। Then comes ambivert. Ambivert वो लोग हैं जिनमें इंट्रोवर्ट प्लस एक्सट्रोवर्ट दोनों का एक बैलेंस्ड मिक्सचर हो, माने वो सिचुएशन आने पर इंट्रोवर्ट भी हो सके, सिचुएशन आने पर एक्सट्रोवर्ट भी हो सके और सिचुएशन आने पर शांत भी रह सके। तो ऐसे लोगों को हम एम्बीवर्ट कहते हैं। तो अब हम अगर ध्यान से इन शब्दों को किसी इमेज के साथ जोड़ना चाहें तो इंट्रोवर्ट वो लोग हैं जो एक डीजे में डांस हो रहा है और वो चुपचाप खड़े होकर के देख रहे हैं, ऐसे हाथ बांध करके, उन्हें दुनिया से कोई मतलब नहीं है। देन एक्सट्रोवर्ट वो लोग हैं जो ऑलरेडी डांस कर रहे हैं, उन्हें किसी ने इनवाइट नहीं किया, उन्होंने सिर्फ मौका देखा और बस डांस करना शुरू कर दिया। एम्बीवर्ट हमारे फूफा जी हैं, क्योंकि फूफा जी हमेशा मनाने पर ही डांस करते हैं, तो हमने फूफा को थोड़ा मनाया, थोड़े हाथ पैर जोड़े और फूफा जी तो अंदर से तड़प ही रहे थे नाचने के लिए और आए और एकदम स्टेज पर कूद पड़े और थोड़ा बहुत डांस किया और इसके बाद फिर स्टेज से उतरे, फूफा जी को फिर मनाया गया और फूफा जी फिर आए और फिर आकर के डांस करने लगे। तो हमारे पास जो हमारे फूफा जी हैं वो एम्बीवर्ट हैं। इंट्रोवर्ट और एक्सट्रोवर्ट की मैं एक्सप्लेनेशन कर ही चुका हूं और <clears throat> हम एक सिचुएशन और क्रिएट कर सकते हैं इन शब्दों को याद करने के लिए। सपोज दैट इस दुनिया में तीन तरह के ही लोग होते हैं, इस दुनिया में तीन तरह के ही लोग होते हैं, या तो वो इंट्रोवर्ट होंगे, या तो वो एक्सट्रोवर्ट होंगे, या फिर उन दोनों का मिश्रण होगा एम्बीवर्ट। हमें समझना होगा कि इंट्रोवर्ट, एक्सट्रोवर्ट और एम्बीवर्ट आफ्टर ऑल लोग कैसे होते हैं। तो इंट्रोवर्ट वो लोग हैं जो दुनिया में कम से कम घुलना मिलना पसंद करते हैं, अपनी उनकी एक दुनिया होती है, थोड़े नेगेटिव भी होते हैं क्योंकि उनकी जो एनर्जी है वो बाहर नहीं आ पा रही है, अंदर ही अंदर उनकी एनर्जी उन्हें कहीं ना कहीं खोखला करती है। तो ऐसे लोग जो अंदर की तरफ जीते हैं, अंदर की दुनिया में बहुत खुश रहते हैं, उन्हें हम इंट्रोवर्ट कहते हैं। एक्सट्रोवर्ट लोग बहुत एनर्जेटिक होते हैं, तुरंत समाज में घुलना मिलना, दोस्तों के साथ होना, पार्टी करना, एंजॉय करना, बहुत खुल करके जीना, ऐसे लोग एक्सट्रोवर्ट होते हैं, बातचीत करना इन्हें बहुत पसंद होता है। और एम्बीवर्ट वो लोग हैं जो सिचुएशन को देख करके काम करते हैं और उनमें इंट्रोवर्जन और एक्सट्रोवर्जन दोनों का एक अच्छा खासा मिक्सचर होता है। <coughs> ऐसे लोग एम्बीवर्ट कहलाते हैं। सपोज मैं अगर इसको और अच्छी लैंग्वेज में एक्सप्लेन करूं, आप एक शादी में जाते हैं बहुत सज धज करके तैयार हो करके, और आपको एक लड़की पसंद आती है जिस आप चाहते हैं कि मैं जा करके धीमे से उसे अप्रोच करूं और उसका नंबर लूं। आप उसे देखना शुरू करते हैं, बट वो आपको एक बार देखने के बाद फिर आपको नहीं देख रही है और कहीं और देख रही है। यद्यपि उसकी इच्छा है, although she wants you to approach her and all that, but she is not um, responding the way you want her to. तो ऐसे ऐसी लड़की को हम इंट्रोवर्ट कह सकते हैं। इसके बाद आती है पापा की परी, वो एक्सट्रोवर्ट ही होती है। देखो पापा की सारी परियां एक्सट्रोवर्ट ही मिलेंगी तुमको दुनिया में, इंट्रोवर्ट तो वो मिल ही नहीं सकती। पापा ने उनको इतना बचपन में समझा बुझा रखा होता है, इतना प्यार दे दिया होता है कि उनको दुनिया जो है ना फुटबॉल ही समझ में आती है, वो जहां जाती हैं एकदम कूद पड़ती हैं, तो वो एक्सट्रोवर्ट होती हैं। और then ambivert is a situation where introversion and extroversion are mixed in a person. तो मुझे लगता है ऐसा कि समाज में अच्छे लोगों को एम्बीवर्ट होना चाहिए, सिचुएशन देख करके काम करना चाहिए, सिचुएशन देख करके ही निर्णय लेना चाहिए। तो हमारे पास एक एक सिचुएशन तैयार हुई, एक मेमोरी पैलेस तैयार हुआ और हमने मेमोरी पैलेस में हमने इन शब्दों को रख दिया। जब कभी भी आपको कोई शब्द याद करना है, जब कभी भी आपको किसी शब्द को समझना है, तो आपका लक्ष्य ये होना चाहिए कि वो किसी एक इमेज के साथ, किसी एक विचार के साथ, किसी एक परिस्थिति के साथ, किसी एक इमोशन या फीलिंग के साथ जुड़ा हो। अगर शब्द किसी चीज से जुड़ा हुआ है तो वो याद करना आसान रहेगा। तो हमारे पास तीन शब्द हैं, इंट्रोवर्ट, एक्सट्रोवर्ट और एम्बीवर्ट। अब इसके बाद हमें ये समझना होगा कि आखिरकार हम जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जिसका नाम SSC, BANK या डिफेंस है, उसका vocabulary सेक्शन कैसा है। वो चाहते हैं आपसे, ये पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है और इसको समझना बहुत ज़रूरी है। हमारे पास जो एग्ज़ाम है SSC का या BANK का या डिफेंस का या जो भी आप सोच रहे हैं जिसमें vocabulary एक अच्छा खासा हिस्सा, एक अच्छा खासा पॉइंट है, वहाँ हमें ये समझना होगा कि उनकी रिक्वायरमेंट क्या है। उनकी रिक्वायरमेंट ये है कि ये लड़का या हमारा एस्पिरेंट अच्छी रीडिंग जानता हो, इसने ये ठीक से ऑफिशियल और अनऑफिशियल लैंग्वेज को पढ़ सकता हो और उसमें आने वाले सभी शब्दों को ठीक से इंटरप्रेट कर सकता हो, ठीक से यूज कर पाता हो। यानी कि reading is the first and usage is second. और हम इन शब्दों को बेसिकली ज़्यादातर हम दो जगह पा सकते हैं, द हिंदू न्यूज़पेपर में और कुछ मैगजीन्स में, नॉवेल्स भी इसमें शामिल हैं, नॉवेल्स भी इसमें शामिल हैं। बट अगर हम बेसिकली कुछ महीने तक के केवल एकमात्र न्यूज़पेपर की तैयारी कर लें तो लगभग हमारे पास सारे शब्द आ जाते हैं, जो भी करंट हैं, मेन हैं और इम्पोर्टेंट हैं, उन सारे शब्दों की तैयारी एक द हिंदू न्यूज़पेपर से हो जाती है। तो SSC BANK और डिफेंस के लिए जो लोग तैयारी कर रहे हैं उनके लिए सबसे इम्पोर्टेंट यही है कि वो न्यूज़पेपर रीडिंग ज़रूर करें। अब न्यूज़पेपर रीडिंग कैसे करनी है ये हम आने वाली वीडियोस में डिस्कस करेंगे और हो सकेगा तो उनके एग्जाम्पल्स को भी डिस्कस करेंगे। हम ये भी देखते हैं जो शब्द है हमारा वर्ड, ये अपने आप में एक, एक गजब फिलॉसफी है, बहुत गजब फिलॉसफी है। बाइबल में जो क्रिश्चियनिटी का आधारभूत स्तंभ है या उन, उनकी पुस्तक है बाइबल, बाइबल में जो वो दो पार्ट्स में है, एक को हम ओल्ड टेस्टामेंट कहते हैं और एक को हम न्यू टेस्टामेंट कहते हैं। तो ओल्ड टेस्टामेंट में एक कोट आता है, in the beginning was a word. शुरुआत में कुछ नहीं, बस एक शब्द था। तो हम ये देख पाते हैं कि इस दुनिया में जब भी कभी कोई विचार व्यक्त किया जाएगा वो शब्दों में ही व्यक्त किया जाएगा। शब्द अपने आप में एक खनक है, अपने आप में एक, एक आवाज़ है और अपने आप में एक दर्शन है। इसे समझने के लिए आपको शब्द को किसी चीज़ के साथ जोड़ करके देखना होगा। इंडियन कल्चर में इंडियन कल्चर में हम देखते हैं बेसिकली कि हमारे जो सबसे पुरातन ग्रंथ हैं जिनको हम ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद कहते हैं, वो भी शब्दों में ही है और उनके शब्दों का एक खास पैटर्न होता है जिसकी वजह से उन्हें याद करना, उन्हें उन्हें मेमोराइज करना बहुत आसान होता है क्योंकि वो एक खास साउंड में या एक खास ध्वनि में होते हैं। तो हमारे पास जो वेद हैं वो एक पर्टिकुलर साउंड में होने की वजह से मेमोराइज करना उन्हें आसान होता है। लेकिन इंग्लिश में ऐसा नहीं है। इंग्लिश में आपको अगर एक नया शब्द है तो उसे किसी न किसी चीज के साथ साइकोलॉजिकली जोड़ करके देखना होगा, तभी वो आपको याद हो पाएगा। अदरवाइज याद करना थोड़ा मुश्किल होगा। एक याद करने का एक तरीका और है जिसे हम रेपिटेशन कहते हैं। किसी वर्ड को रिपीट करना, बार बार रिपीट करना, इतनी बार रिपीट करना कि वो हमारे कॉन्शियस मेमोरी का हिस्सा हो जाए, हम जब चाहें, जहां चाहें, जैसे चाहें उस शब्द का यूज कर सकें। और ये केवल तभी पॉसिबल होता है जब हम बार बार किसी शब्द को रिपीट करते हैं या रिवाइज करते हैं। हमारे यहाँ जो दर्शन शास्त्र है भारत का, उनका कहना है कि संस्कार मात्र जन्यम ज्ञानम स्मृति। स्मृति के पीछे हमेशा संस्कार कारण होता है और संस्कार के पीछे अनुभव कारण होता है। माने कि अगर आप जब तक आपको अनुभूति नहीं हुई किसी चीज की, जब तक आपको किसी चीज का एक्सपीरियंस नहीं हुआ है, तब तक उससे संस्कार नहीं बनेगा, और जब तक संस्कार नहीं बनेगा तब तक आपकी मेमोरी स्ट्रांग नहीं होगी। माने कि मेमोरी का एक अच्छा खासा कनेक्शन आपके एक्सपीरियंस के साथ में है। फॉर एग्जाम्पल अभी और समझाता हूं मैं आप आज का ये लेक्चर पूरा का पूरा इस शब्द और शब्द के दर्शन को लेकर के ये the philosophy of a word and how to handle it and memorize it, यही हमारा आज का मेन लक्ष्य होगा। हम समझाते हैं आपको। आइए हम तीन शब्दों को और देखते हैं। हमारे पास एक शब्द है मिसैंथ्रोप, फिर हमारे पास एक शब्द है फिलैंथ्रोप, फिर हमारे पास एक शब्द है मिसोजिनिस्ट। हमारे पास ये तीन शब्द हैं, मिसैंथ्रोप, फिलैंथ्रोप एंड मिसोजिनिस्ट। और अब हम इन शब्दों को याद करना चाहते हैं, लेकिन ये शब्द इतने डिफिकल्ट हैं कि ये याद ये याद नहीं होंगे। तो इस डिफिकल्टी को हम मिटाने के लिए दो अच्छे अच्छे उपाय कर सकते हैं। सबसे पहला तो ये कि हम इन्हें रिपीट करें, माने कि इन्हें देखते रहें। जब हमें मौका लगे, जब कभी भी हम अपने vocabulary के वर्ड्स को रिवाइज कर रहे हों तो हम इन्हें देख लें इनकी डेफिनेशंस के साथ में। और दूसरा ये है कि हर शब्द के साथ हम एक पर्टिकुलरली एक इमेज को फॉर्म कर लें।
और हमारी दुनिया बहुत बड़ी है मित्रों, हर शब्द आप सोचते होंगे ऐसे मैं कितने सारे इमेजेस के साथ वर्ड्स को कनेक्ट करूंगा, बट सच्चाई ये है कि हमारी दुनिया इतनी बड़ी है, हम सोए हुए हैं वाकई में, लेकिन जब हम जागते हैं तो हमें मालूम पड़ता है कि हमारी दुनिया बहुत बड़ी है और शब्द कम पड़ जाएंगे आपके लिए, शब्द कम पड़ जाएंगे, दुनिया फिर भी बड़ी रहेगी। अब सपोज दैट अब आपके पास एक शब्द है मिसैंथ्रोप और आप इसको समझना चाहते हैं, तो समझने से पहले ये समझिए कि राम और श्याम नाम के दो दोस्त थे। वो बचपन से ही साथ पढ़ते थे, साथ खाते थे, साथ बड़े हुए, साथ स्कूलिंग की, साथ कॉलेज हुआ, लगभग साथ में उन दोनों की जॉब लगी। कितना अच्छा है, राम और श्याम दोनों कितने अच्छे दोस्त थे, सब कुछ बहुत बेहतरीन चल रहा होता है। और इसके बाद सेनोरिटा नाम की एक लड़की उन दोनों के बीच में आ जाती है। सेनोरिटा नाम की एक लड़की उन दोनों के बीच में आ जाती है और सेनोरिटा राम से भी कहती है मैं तुमसे प्यार करती हूँ और श्याम से भी कहती है मैं तुमसे प्यार करती हूँ, और वो दोनों के साथ होती है और दोनों के, और वो अजमा रही होती है कि आफ्टर ऑल उससे ज़्यादा प्यार कौन करता है। और राम और श्याम में झगड़ा हो जाता है और श्याम के मन में एक ऐसी दुनिया बनती है कि ये दोस्ती और ये वफाएं ये सब कुछ एक बेकार की बात है और इस सब में कुछ रखा नहीं है, इस दुनिया में सारे लोग धोखेबाज होते हैं, इंसानियत ख़त्म हो चुकी है, इंसानियत बची नहीं है, इस दुनिया में सब कुछ खत्म हो चुका है अब मेरे लिए। तो ऐसे लोग जो खास तौर पे अपने ही जैसे लोगों से, माने कि एक मनुष्य होकर के मनुष्य से ही जो व्यक्ति डीप डिटेस्ट है, जो उसके अंदर एक बहुत गहरी घृणा है, नफरत है, उसे व्यक्त करने के लिए हम मिसैंथ्रोप शब्द का इस्तेमाल करते हैं। माने कि हम कह सकते हैं कि एक ऐसा इंसान है जो मैनकाइंड हेटर है, माने इसको मनुष्यों से ही नफरत है, बट मनुष्यों से नफरत होने के पीछे एक कहानी जरूर होगी। वो कहानी जैसे कि अभी मैंने आपको बताया, और डेफिनेटली आपके पड़ोस में, आपके समाज में, आपके सर्कल में, आपके रिश्ते, आपके रिलेटिव्स में कोई ना कोई एक ऐसा इंसान जरूर होगा जो जिसे पूरी दुनिया से नफरत होगी, और जिसे पूरी दुनिया से नफरत हो उसे हम मिसैंथ्रोप कह सकते हैं। Then comes a word philanthrope. ये वो लोग हैं जिन्हें माँ बाप से अच्छे संस्कार मिले हुए हैं, जिन्हें समाज से, जिन्होंने हमेशा से ही स्कूलिंग में और टीचर्स के थ्रू, माँ बाप के थ्रू अच्छी किताबें पढ़ी हैं इन्होंने, और इनको लगता है कि ज़िंदगी का सबसे बड़ा सार दुनिया की मदद करने में है, दुनिया के दुख बांटने में है, दुनिया के साथ एक होने में है, दुनिया के साथ साथ चलने में है। ऐसे लोग जो हमेशा हर इंसान से, doesn't matter who is coming in front of them, उन्हें सबसे मोहब्बत है, सबसे प्यार है, सबके प्रति उनके हृदय में दया है, सबके प्रति उनके हृदय में करुणा है। ऐसे लोग फिलैंथ्रोप कहलाते हैं। तो फिलैंथ्रोप का मतलब हुआ मैनकाइंड को या मनुष्यों को जो प्रिय लगते हों, जो मदद करते हों, समाज सुधारक या समाज प्रेमी खासतौर पे, ऐसे लोग फिलैंथ्रोप होते हैं। Then comes a word misogynist. ठीक है, सपोज दैट हर्ष नाम का एक लड़का है, स्वाति नाम की एक लड़की से बहुत प्यार करता है। दोनों ने ढेर सारी कस्में खाई और कंपनी गार्डन के किसी प्यारे से बगीचे में बैठकर उसके बालों के साथ खेलते हुए हर्ष ने ढेर सारी कस्में खाई कि जब मैं कमाऊंगा तब तुम्हारे लिए रोल्स रॉयस खरीदूंगा, बीएमडब्ल्यू खरीदूंगा, तुम्हारे लिए एक अजीब सा महल बनाऊंगा जहां तुम और मैं होंगे, एक अच्छा सा स्विमिंग पूल होगा, मतलब एज अ होल स्ट्रॉबेरी दुनिया हमारी पूरी तरह से। और स्वाति भी उन सपनों में खोई रही, खोई रही, खोई रही। कुछ टाइम ऐसा हुआ कि स्वाति को यह लगने लगा कि यार इसका कुछ नहीं हो सकता, ये सिर्फ बातें करता है, ये सिर्फ बातें करता है। और स्वाति का धैर्य टूट जाता है और स्वाति का धैर्य टूट जाने के बाद उसे कोई दूसरा लड़का मिल जाता है और धीमे से स्वाति कुछ बहाना बना करके हर्ष को छोड़ करके चली जाती है। और ऐसी कंडीशन में हर्ष को ऐसा लगने लगता है कि दुनिया की हर लड़की स्वाति ही है या और कोई नाम ले लो। तो ऐसे लोग जिन्हें दुनिया की हर लड़की से नफरत हो जाती है, ऐसे लोग मिसोजिनिस्ट कहलाते हैं। माने कि ऐसे लोग वीमेन हेटर हैं, बट इनके पहले डेफिनेटली कोई ना कोई कहानी घटित होती है। तो अब हमारे पास तीन और नए शब्द हैं, मिसैंथ्रोप, फिलैंथ्रोप एंड मिसोजिनिस्ट। मिसैंथ्रोप वो लोग हैं जिन्हें पूरी मानवता से नफरत है, क्योंकि किसी एक मानव ने उनके साथ बुरा किया हुआ है, इसलिए सारे लोग आ, उनके लिए बुरे हो जाते हैं। फिलैंथ्रोप वो हैं जिसे हर व्यक्ति के प्रति दया है, करुणा है और हर व्यक्ति की मदद करने के लिए मुखर हैं, आगे रहते हैं। मिसोजिनिस्ट वो हैं जिन्हें कभी किसी स्थिति में किसी स्त्री ने, किसी महिला ने, किसी प्रेमिका ने धोखा दिया और उन्हें लगने लगा कि सारी महिलाएं, सारी स्त्रियां, सारी लड़कियां धोखेबाज होती हैं और उनसे प्रेम करना अपने आप को धोखा देने जैसा है। ऐसे लोग मिसोजिनिस्ट कहलाते हैं। हमारे पास ये तीन और नए शब्द होते हैं। तो पहले हमने इंट्रोवर्ट, एक्सट्रोवर्ट और एम्बीवर्ट देखा, देन हमने मिसैंथ्रोप, फिलैंथ्रोप और मिसोजिनिस्ट देखा। और हमारे पास अब छह ऐसे शब्द हुए हैं। हमने उन तीन शब्दों को आ, किसी शब्द को फूफा के साथ, किसी चीज़ को डीजे में डांस करने वालों के साथ और किसी किन्हीं लोगों को कोने पे खड़े हुए सिर्फ सीन को एंजॉय करते हुए देखा, तो किसी को हमने इंट्रोवर्ट कहा जो दूर था। जो लोग बहुत खुलकर आगे आए उन्हें हमने एक्सट्रोवर्ट कहा। फूफा जी जो मनाने पर बाहर आते हैं उन्हें हमने एम्बीवर्ट कहा, सिचुएशन को देख करके काम करने वाले। देन हमारे पास मिजैंथ्रोप आया, ये हमारा कोई आ, दोस्त या कोई यार जिसको किसी दोस्त यार ने धोखा दिया और उसे पूरी मानवता से नफरत हो गई, हमने उसे मिजैंथ्रोप कहा। ऐसे लोग जिन्हें अच्छे माँ बाप से संस्कार मिले, अच्छे लोग हुए और हमेशा दया और करुणा और मैत्री मुदिता का प्रयोग करते हुए वो आगे बढ़े और आगे बढ़ रहे हैं, वो लोग फिलैंथ्रोप कहलाते हैं। और ऐसे लोग जिन्हें कभी किसी स्थिति में किसी स्त्री ने, लड़की ने, महिला ने धोखा दिया और उन्हें पूरी की पूरी आ, महिला समाज से नफरत हो गई, ऐसे लोगों को हम मिसोजिनिस्ट कहेंगे। देन कम्स, थोड़ा सा और आगे समझते हैं। अभी हम शब्द पर ही हैं, आप जानते हैं, ये रहा हमारा शब्द। हमारे पास जो न्यूज़पेपर्स हैं वो शब्द हैं, हमारे पास जो नॉवेल्स हैं वो शब्द हैं, हमारे पास जो मैगजीन्स हैं वो भी शब्द हैं, और हमारे पास जो कुछ भी है जो मैं बोल रहा हूँ वो भी शब्द हैं। तो हमारे पास एक भाषा का वो हिस्सा जहाँ हम नए नए शब्दों को सीखते या जानते हैं, हम उन्हें हम vocabulary के अंतर्गत रख सकते हैं या वर्ड पावर के अंतर्गत रख सकते हैं। तो ये हमारी वर्ड पावर हो गई। वर्ड पावर में हमारे पास न्यूज़पेपर्स हैं, नॉवेल्स हैं, मैगजीन्स हैं और बहुत सारी चीज़ें हैं जहाँ जहाँ आपको कुछ नए शब्द मिल सकते हैं, नए शब्द जानने को मिल सकते हैं। इसके बाद ये शब्द हैं जो रखे हुए हैं। अभी तक हम क्या कर रहे थे, अभी तक हम केवल नए नए शब्दों को सीख रहे थे। हमने इंट्रोवर्ट जाना, एक्सट्रोवर्ट जाना, एम्बीवर्ट जाना, मिजैंथ्रोप, मिजैंड्रिस्ट और बहुत सारे शब्द जाने। और इसके बाद एक सेक्शन और है हमारे पास जिसे हम ग्रामर कहते हैं। इसका मुख्य लक्ष्य, ग्रामर भी अपने आप में एक शब्द है, लेकिन वो ये बताता है कि किस शब्द को कहाँ होना चाहिए। मतलब अगर हम सबसे इजी लैंग्वेज में, सबसे आसान भाषा में कहें, लड़कियों को समझाना बहुत आसान हो जाएगा। जैसे आप जब किचन में जाती हैं तो आपको मालूम पड़ता है कि गैस कहाँ पर है, चाय की पत्ती का डब्बा कहाँ है, शक्कर कहाँ पर है, दूध कहाँ पर है, मसाले कहाँ पर हैं, पतीला कहाँ पर है। एक kitchen is the best example for English grammar, क्योंकि किचन में हर चीज़ अपने एक पर्टिकुलर प्लेस पर रखी होती है और आप आंख बंद करके भी उठा सकते हैं, क्योंकि आपको मालूम होता है कि फला चीज़ फला जगह पर ही होगी, तो हम आसानी से पता कर सकते हैं। ठीक वही कुछ कुछ हाल इंग्लिश का भी है। इंग्लिश में हमें ये मालूम होता है कि किस शब्द को कहाँ होना चाहिए।
माने कि किस शब्द को कहाँ होना चाहिए, इसकी जो सबसे सरलतम परिभाषा है उसे हम ग्रामर या व्याकरण कहते हैं। आमतौर पर इंग्लिश का जो ग्रामर है उसमें ही ये रूल अप्लाई होता है। संभवतः मुझे जहां तक लगता है कि हिंदी का जो व्याकरण है उसमें कर्ता और क्रिया का कोई खास नियम नहीं है, सब्जेक्ट या वर्ब का कोई खास नियम नहीं है, सब्जेक्ट और वर्ब का कोई खास नियम नहीं है। संस्कृत में तो बिल्कुल नहीं है, क्योंकि उस लैंग्वेज को मैं जानता हूँ। संस्कृत में तो बिल्कुल भी नहीं है। संस्कृत में शब्दों का रखने का कोई पर्टिकुलर नियम नहीं है कि इस शब्द को इसके बाद ही होना चाहिए। वहां तो ऐसा भी होता है कि विशेषण और विशेष भी एक दूसरे के पास नहीं होते हैं, बट उनका अन्वय आसानी से हो जाता है। लेकिन इंग्लिश में ऐसा नहीं है। इंग्लिश में एग्जैक्टली क्या होता है कि सब्जेक्ट के बाद ही वर्ब आती है। मतलब कि अगर आपने बोला कि मोहन लव्स राधा, तो हमारे पास एक बात कंफर्म होगी कि सबसे पहले सब्जेक्ट ही आएगा, उसके बाद ही ये वर्ब आएगी और उसके बाद ही ऑब्जेक्ट आएगा। तो इस पर्टिकुलर क्लासिफिकेशन को हम ग्रामर कह सकते हैं। मतलब ग्रामर का काम कुल इतना है आपको ये बताना कि किस शब्द के बाद कौन सा शब्द होगा, किस पैटर्न के बाद किस पैटर्न में शब्द होगा, इसे हम ग्रामर के अंतर्गत रखते हैं। और जो vocabulary है, माने कि हमारे पास जो डिक्शनरी है, हमारे पास जो डिक्शनरी है वो हमें केवल शब्दों का अर्थ बताती है। हमारे पास जो डिक्शनरी है वो शब्दों का अर्थ बताएगी और ग्रामर है वो शब्दों का सीक्वेंस या पैटर्न बताएगी, मतलब कि कौन शब्द कहाँ होना चाहिए। ये रहा आपका सब्जेक्ट, ये रहा वर्ब और ये रहा ऑब्जेक्ट। ये इजी ग्रामेटिकल डेफिनेशन हो गई। और जो डिक्शनरी है वो ये बताएगी कि आफ्टर ऑल मिसैंथ्रोप होता कौन है। ये रही हमारे पास आसान भाषा में ग्रामर और वर्ड पावर की या vocabulary की ईजीएस्ट डेफिनेशन। ओके, देन हम आगे चल करके फिर से तीन और नए शब्दों को सीखने वाले हैं। हमारे पास तीन नए शब्द हैं, altruist, comes a word banal, then comes a word pain. अब हमारे पास तीन और शब्द हैं और इनमें से एक आखिरी पे मैंने वर्ब ली है।
दो हमारे पास एडजेक्टिव्स हैं, नाउन और एडजेक्टिव्स हैं। अब आते हैं, हम देखते हैं एल्ट्रुइस्ट है, है कौन आफ्टर ऑल। हम ऐसा देख सकते हैं, हम ऐसा समझ सकते हैं, वो लोग जिन्होंने संसार के लिए सिर्फ और सिर्फ अच्छा करने की कसम खाई है। आपने देखा भी होगा, मैंने तो ऐसे लोगों के बारे में बाकायदा पढ़ा भी है जिन्होंने सिर्फ और सिर्फ समाज का हित करने के लिए, भला करने के लिए अपना सब कुछ त्यागा है। हमारे शिवाजी महाराज हुए हैं, बहुत सारे संत और महात्मा, साधु, सन्यासी, राइटर्स, थिंकर्स, फिलोसोफर्स हुए हैं जिन्होंने सिर्फ और सिर्फ समाज का हित करने के लिए अपना व्यक्तिगत हित और स्वार्थ त्यागा है। ऐसे लोगों को हम एल्ट्रुइस्ट कहते हैं। माने हमेशा जो अपना बिगाड़ करके दूसरों का बनाता है, समाज की सेवा करता है, हमेशा आगे होता है, ऐसे लोगों को हम एल्ट्रुइस्ट कह सकते हैं। तो हम कह सकते हैं कि वन हु हेल्प्स ऑल, ऐसे व्यक्तियों को हम एल्ट्रुइस्ट कह सकते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि दुनिया का सबसे कठिनतम काम है ये। अगर आप बसों में सफ़र करते हो या ट्रेन्स में सफ़र करते हो तो लोग एक इंच खिसकने को तैयार नहीं हैं। लोग अपनी पानी की बोतल से एक घूंट भी किसी को पिलाने को तैयार नहीं है, चाहे सामने वाला प्यास से मर जाए, चाहे इंसान कितनी देर भी खड़ा रहे, बट लोग एक दूसरे की मदद करने को आज बिल्कुल भी तैयार नहीं है। मैं कई बार सोचता हूँ कि हम फिल्में देखते हैं, वेब सीरीज़ देखते हैं, न्यूज़ देखते हैं और हमें हर तरफ से ये सिखाया जाता है कि आप मानवता लाइए, मानवता दिखाइए, लोगों के लिए खड़े होइए, लोगों की मदद करिए, समाज में आगे आइए। But it is so difficult put it into action. किसी चीज़ को अपने चरित्र में लाना, अपने कर्तव्य में लाना कई बार बहुत कठिन होता है। लेकिन जो लोग इसे लेकर के आते हैं अपने चरित्र में, अपने कैरेक्टर में, वो एल्ट्रुइस्ट कहलाते हैं। कैरेक्टर से मुझे एक बात याद आई, जो रॉबर्ट डाउनी जूनियर हुए हैं, जो जिन्होंने अपने बहुत फेमस हॉलीवुड एक्टर हैं, उनसे एक बार एक, एक इंटरव्यू में एक सवाल पूछा गया, आप इतने महान कैसे हुए, आप इतने इतने बड़े एक्टर कैसे बने? तो उन्होंने कहा कि मुझे लगता है महान वो है जिसके पास बहुत सारा कैरेक्टर है। Great is someone who has a lot of character. उन्हें लगता है कि जिस व्यक्ति का चरित्र महान है वो वास्तव में महान है, और जिस व्यक्ति के पास चरित्र नहीं है उसके पास कुछ भी नहीं है। तो जब हम समाज की सेवा करने के लिए आगे बढ़ते हैं, अपना हित त्यागते हैं और दूसरों के लिए जीना शुरू करते हैं, तब हमारे अंदर कहीं ना कहीं एक, एक एल्ट्रुइस्टिक एटीट्यूड जन्म लेता है और हम दूसरों के लिए जीना सीख पाते हैं। और अच्छा हो अगर हम सब सिर्फ vocabulary ना सीख करके, सिर्फ ग्रामेटिकल रूल्स ना सीख करके ज़िंदगी में एक अच्छे चरित्र का निर्माण करने की भी कोशिश करें तो बहुत अच्छा हो। सो एल्ट्रुइस्ट वही लोग हैं जो हमेशा दूसरों की मदद करने के लिए अपना बिगाड़ करके आगे आते हैं। Then comes a very very beautiful word, banal.
Banal, banal, it's a very very beautiful word. और बेनाल का मतलब है ऑफेंसिव। अच्छा, मैं आपको एक और बात बताता हूँ, ऑफेंसिव को लेकर के इस वर्ड को समझना बहुत ज़रूरी है। एक्चुअली एक ऐसी बात जो सब कोई जानता हो बट उसे बार बार कहा जाए तो उसे बेनाल कहेंगे। सपोज दैट हमें ये मालूम है कि सुबह उठ करके हमें अपना बिस्तर सही से लगा देना चाहिए, अपना कमरा खुद साफ कर लेना चाहिए, और ऐसे जो सलाह देता है तो जब वो बार बार इस बात को कहता है तो वो सुनते सुनते हमें तुच्छ लगने लगता है, हमें हमें बहुत ऑकवर्ड लगने लगता है, हमें लगता है वही बात बार बार। बट स्पेशली ये बात उन्हें लगेगी जो ऐसा नहीं करते। सपोज आप मुझसे कह रहे हैं कि अपना बिस्तर रोज लगाया करो और मैं सिर्फ सुनता हूं बट बिस्तर कभी नहीं लगाता, तो मेरे लिए आपका कहा हुआ जो भी स्टेटमेंट है या जो भी बात है या कमेंट है वो बेनाल हो जाएगा। सो बेनाल कमेंट हो सकता है, व्यू हो सकता है, थॉट हो सकता है। तो आप इस शब्द को थोड़ा सा संभल करके और बुद्धिमानी के साथ यूज करिएगा। अभी रिसेंटली मैंने बेनाल वर्ड को किसी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में भी देखा था, बट इस वक्त मेरी इंटेलेक्ट में वो आ नहीं रहा, मतलब मैं आपको बताता कि एग्जैक्टली किस जगह यूज किया गया। सो बेनाल वर्ड बहुत अच्छा है, इसे ज़रूर आप लोग अपने vocabulary में, अपने वर्ड पावर में इसको ज़रूर बढ़ाएं, बहुत अच्छा लगेगा आपको। और देन हमारे पास एक और बहुत खूबसूरत शब्द है, हम इसे फेन कहते हैं, और ये सबसे खूबसूरत शब्द है। इसका मतलब होता है to show off, to show off some illness. आपने अक्सर देखा होगा बच्चे जब स्कूल नहीं जाना चाहते तो हमेशा वो कहते हैं आज पेट में बहुत दर्द कर रहा मम्मी, आज तो मैं स्कूल जा ही नहीं सकता, स्कूल गया तो बेहोश हो जाऊंगा, बस में ही गिर पड़ूंगा, मुझे दस्त लग जाएंगे, मुझे वॉमिटिंग होने लगेगी, प्लीज़ मुझे स्कूल आज के दिन मत भेजो। ऐसे लोग जो बहाना करते हैं, स्पेशली वो एकदम फिट हैं, फाइन है, बट उनका काम करने का मन नहीं कर रहा। सपोज एक एम्प्लॉय है, काम नहीं करना चाहता, मक्कारी कर रहा है अपने बॉस के साथ, और उसके बॉस का फ़ोन आता है कि हाँ आज तुम आए नहीं, तो वो कहता है सर आप नहीं जानते मैं 108 डिग्री बुखार में तड़प रहा हूँ, झुलस रहा हूँ, आप चाहें तो आकर के अपना ब्रेड मेरे छाती पर रखकर सेंक सकते हैं और वो बहुत आसानी से टोस्ट हो जाएगा। ऐसे लोग जो ऐसा बहाना बना रहे होते हैं उन्हें हम फेन करना कहते हैं। For example, he feigned illness for office. तो इसका सिर्फ इतना ही मतलब है कि उसने इस ऑफिस जाने के लिए, ना जाने के लिए बीमारी का बहाना बना लिया। तो जो लोग ऐसे बहानेबाजी करते हैं उसे हम फेन के अंतर्गत ले सकते हैं। हम ऐसा भी बोल सकते हैं, the child fever for school, माने बच्चे ने बुखार का बहाना बनाया स्कूल न जाने के लिए, तो हम फेन शब्द का इस्तेमाल कर सकते हैं। आइए एक और नया वर्ड देखते हैं, एक ऐसा फेवरेट वर्ड जो कुंवारे और कुंवारियों के लिए बहुत प्यारा होगा और उसे हम मैरिज कहते हैं। और मैरिज एक गजब इंस्टीट्यूशन है। It's not an institution, it's not the right word in my sense, but we will discuss it in later videos. Marriage को खासतौर पर मान लेते हैं कि किसी लड़के का किसी लड़की के साथ विवाह होने वाला था और सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा था, बट उसे ये नहीं मालूम था कि शादी के दिन मंडप से आ, मिस आरती शुक्ला भाग जाएंगी और मिस आरती शुक्ला भाग जाएंगी और इसके बाद सत्येंद्र मिश्रा को जो है आईएएस एग्जाम क्लियर करना पड़ेगा और इसके बाद आईएएस बनने के बाद आरती शुक्ला से बदला लेना होगा। और जब आरती शुक्ला को अपनी गलती का एहसास होता है और वो सत्येंद्र के पास आकर कहती है कि हमें लगता है हमें आपसे प्यार हो गया है और हम चाहते हैं कि ना हो तो शादी कर लेते हैं, तब सत्येंद्र मिश्रा आरती शुक्ला को जवाब देकर कहते हैं कि जिस दिन तुम्हारी वजह से मेरी फैमिली टूटी थी ना, उसी दिन मुझे शादी नाम के शब्द से नफरत हो गई थी। अब जिंदगी भर हम तुमसे क्या किसी से शादी नहीं करेंगे। ऐसे लोग जो ऐसी कस्में खा लेते हैं उसे हम मिसोगेमिस्ट कहते हैं। ऐसे लोग जो किसी आरती शुक्ला के मंडप से भाग जाने पर बहुत अधिक कुपित और दुखित हो गए हैं, हद से ज़्यादा नाराज और परेशान हैं, और जिनके लिए शादी अपने आप में एक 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 खतरनाक शब्द जिसको सुनते उनके कानों से दोनों खान कानों से खून निकलने लगता है, ऐसे लोग मिसोगेमिस्ट होते हैं। माने जो शादी से नफरत करते हैं उन्हें हम मिसोगेमिस्ट कहते हैं। एक बार रिकैप कर लेते हैं हम लोग कि हमने आज इतनी देर में कितने सारे शब्दों को सीखा।
आते हैं हम लोग, शुरुआत करते हैं। हम हमने देखा इंट्रोवर्ट को, हमने देखा एक्सट्रोवर्ट को, हमने देखा एम्बीवर्ट को, हमने देखा मिसैंथ्रोप को, हमने देखा फिलैंथ्रोप को, हमने देखा एल्ट्रुइस्ट को, हमने देखा फेन को, हमने देखा बनाल को, हमने देखा मिसोगेमिस्ट को। हमने थोड़ी ही देर में introvert, extrovert, ambivert, misanthrope, philanthrope, altruist, fane, banal और मिसोगेमिस्ट, इतने सारे शब्दों को सीख लिया और हंसी मजाक में सीख लिया। और हमने देखा कि हमने हर शब्द के साथ लगभग लगभग एक पर्टिकुलर इमेज को जोड़ने की कोशिश की। तो जब कभी भी आप किसी शब्द को याद करना चाहते हैं, जब कभी भी आप किसी शब्द को हमेशा हमेशा के लिए उस पर स्वामित्व या ओनरशिप चाहते हैं, तो आपका सबसे पहला काम यही होना चाहिए कि एक वर्ड किसी इमेज के साथ जुड़ा हो। नंबर टू, नंबर टू ये कि आप उसकी रेपिटेशन कर रहे हो। जब आप उन्हें रिपीट रिपीट कर रहे होंगे आप उन तो उनसे संस्कार बनेंगे और संस्कार दृढ़ होंगे और दृढ़ होने की वजह से शब्द आपके हृदय में, आपके बुद्धि में लंबे समय तक टिके रहेंगे। तो हमारे पास 1 2 3 4 5 6 7 8 9 शब्द हैं जिन्हें हमने थोड़े से समय में और एक साइकोलॉजिकल वे में सीखा। मुझे लगता है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आपको वीडियो अच्छा लगे, हम भी यही चाहते हैं। अगले वीडियो में और मिलेंगे और ढेर सारी शब्दों के बारे में चर्चा करेंगे। Thank you so much.